उत्रागंड राज्य अपनी खुबसुरत घनी घाटियों और सौन्दारी के लिए सदय से ही आकर सटका केंदर रहा है दोस्तो इस महा मुझे अपने पैत्रक गाउ यानी रानिखेश से पंदरा किलोमीटर दूर जखोली जाने का सौभाग्य मिला आज साधी के पाँच वर्सों बाद हम लोग गाउ पहुचे आज भी कुछ लोग गाउ में रह रहे हैं मगर कुछ लोग पहले ही यहां से रोजगार न मिल पाने की वज़ह से दूर सहरों में बस चुके हैं मगर सबी ने अपने घरों को दुबारा से सुधार लिया है और प्रतेक वर्स पुजापाट करने ही तो अपने गाउं घरों में आते हैं हमारा घर भी दुबारा से सुधारा गया है पहली बार घर जाने की वज़ह से हम घर की सारे यादें इस वीडियो में कैप्चर करके लाए हैं पंडिची के द्वारा घर के मंदिर में पुजापाट करवाया गया यहां पांच किलोमीटर पैदल चल कर आते थे मगर अब सड़क की सुधा होने की वज़ह से लोगों का जीवन यापन करना सरल हो गया है हमारे जखुली में हमारे इश्ट्रदेवता भूम्यादेव का मंदिर सभी गाउवालों के सयोग से काफी बड़ा बन चुका है इस गाउव के प्रमुक मंदिरों में भूम्या, गोलू, संतोसी माता, नरसिंग, कालिका माता प्रमुक मंदिरों में पाए जाते हैं पंडिची के द्वारा सभी मंदिरों में आज पूजा अर्चना संपन्न हुई गाउ जाकर मुझे यह महसूस हुआ कि गाउ में जुद सुकून एकता और सांती का वाता बराण है वो सहरों में कम होता जा रहा है अगर रोजगार, सिख्षा, होस्पिटल की सुजदाएं गाउ के आसपास हो जाए तो किसी भी व्यक्ति को अपना गाउ छोड़ कर सहर नहीं जाने वाण